घर में कोई नहीं देखकर चोरी करने वाले आरोपी विकास को आखिरकार पुलिस ने गिरफ्त में ले लिया। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार आरोपी विकास अरुण बड़े उम्र 29 भीमनगर निवासी है। उसी ने वार्ड के मकानों में कोई नहीं देखकर प्रवेश करके चोरी की। घर के पिछले हिस्सों में बाथरूम से आकर और किचन का दरवाजा तोड़कर घर में प्रवेश किया और रूम में के अलमारी में रखे नकदी और सोने के चांदी के गहने कुल मिलाकर दो लाख तिरसठ हजार चार सौ अस्सी रुपए के माल पर हाथ साफ किया, जिससे परिसर में खलबली मची हुई है।
फिरियादी सोनाबाई ज्ञानेश्वर मुसले उम्र इक्यावन की फिरियाद पर पुलिस ने पाँच सौ तिरपन तीन सौ अस्सी के तहत मामला दर्ज किया है। मामले में उप निरीक्षक सोमनाथ टापरे को जांच सौंपी गई है। उन्होंने तुरंत छानबीन करके आरोपी विकास को गिरफ्त में लेकर उसके पास से दो मोबाइल और पाँच हजार रुपए नकद कुल मिलाकर सोलह हजार का माल जब्त किया है। उसे शराब और जुए की लत बताई जा रही है। उक्त कार्रवाई पुलिस अधीक्षक प्रशांत होलकर, अपर पुलिस अधीक्षक यशवंत सालुंके, उप विभाग पुलिस अधिकारी दिनेश कदम और थानेदार संपत चौहान के मार्गदर्शन में PSI Somnath Tapre, police constable Vivek Bansod, Pankaj Khode, Prashant Watkhede, Umesh Bele, Sangram Mundhe ने की थी। हिंगनघाट से कैमरामैन योगेश लकोठे के साथ रवि येनोरकर की रिपोर्ट।